मंदिर का क्या काम जब हुआ मुल्क इसलाम हुआ मुल्क इसलाम तो भीया आप क्या कीजिए कान पकड़िये धर्म बदलिये जिन्दा रहिए अरे मुश्किल में है जान के भीया आप क्या कीजिए जो भी करे इमरान भीया सहते रहिए तो दोस्तो पाकिस्तान की राज़ाइन इस्लामाबाद, इस्लामाबाद के अंदर एक श्री कृष्ण का मंदिर बनाया जाने लगा, उसकी कंस्रक्शन जैसे ही जुरू हुई, वहां के कट्रपंथियों ने उसकी कंस्रक्शन को तोड़ दिया और बहुत सारा बवाल, पॉलि तो दोस्तो सबसे बहले पूरे केस को समर्जते हैं टाइम लाइन के हिसाब से, रामकुण अब इस्लामाबाद में 10 लाख लोग रहते हैं और वहां की जो पॉपिलेशन है उसमें 3000 हिंदु रहते हैं और पूरे रामकुण अब इस्लामाबाद के अंदर एक भी मंदिर और एक भी शम्शान घाट नहीं है यानि कि इन हिंदुों को जलाने के लिए उनके पार्थिव शरीर को जलाने के लिए कोई जगा है ही नहीं साल 2016 हिंदू बंचायत ने एक अर्जी दायर किया और उसमें कहा गया कि साब हमें एक शम्शान घाट दे दो और हमें एक मंदिर दे दो ना तो हमें पार्थिव शरीरों को जलाने के लिए कोई जगा है और ना ही पूजा करने के लिए कोई जगा है साल 2017 इस बात को सुना गया नया पाकिस्तान बन रहा था साल 2018 में एक जमीन को अलोट कर दिया गया और कहा गया कि इस थान पर आप मंदिर बना सकते हो साथ ही साथ इमरान खार ने साल 2019 में ये अनाउंस कर दिया कि अब हम आपको 10 करोड रुपे देंगे इस मंदिर को बनाने के लिए लेकिन दिया कुछ नहीं लेकिन उसके बाद साल 2020 में जब हिंदू पंचायत में वहाँ पर मंदिर का कंस्ट्रक्शन शुरू किया और कंस्ट्रक्शन को बीते हुए अभी कुछ हफता 10 दिन ही हुए थे वहाँ पर एक रोश पैदा होना शुरू हो गया वहाँ पर एक आवाज बुलंद होनी शुरू हो गई कि नहीं ये मंदिर नहीं बन सकता कॉंट्रोवर्सी बढ़ने के बाद इसलामाबाद हाई कोट के अंदर एक अर्दी दायर की गई कि भाई इस मंदिर को बनने से रोका जाए इस पेटिशन को इसलामाबाद के हाई कोट ने रद कर दिया और कहा कि भाई let them build the temple लेकिन हाई कोट के इस फैसले को मानता कौन है वहाँ पर अभी भी भेंकर भोकाल मचा हुआ है क्या तो सियासतदान और क्या ही मुस्लिम क्लेरिक्स सभी लगे हुए हैं इस मंदिर को ना बनने के पीछे अब देखते हैं कि किस तरीके से और किस लिए religious बवाल वहाँ पर शुरू हो गया और political बवाल वहाँ पर शुरू हो गया इस मंदिर के construction के बाद पाकिस्तान और इसलामाबाद के majority लोग इस मंदिर के construction के अगेंस्ट हैं और ये बताती है पाकिस्तान की खुद की एक पत्रकार आप सुनिए ये जो मंदिर था ये किसी विवादि स्थान पर नहीं वन रहा था एक खाली जगा थी जहां पर उनको कहा गया कि आप यहां पर अपना क्रिमेशन सेंडर और मंदिर बना लो वो वही पर construction कर रहे थे पूरी की पूरी उन्होंने इजाज़तें ली थी उसके बाद ये construction कर रहे थे लेकिन फिर भी किस तरीके से छोटे-छोटे बच्चों तट के व्यूज इस पर आ रहे है हैं वो हम सभी ने देखा है इसलते क्लरिक्स ने भी इस मंदिर की खिलाफत की और वहीं साथी साथ पाकिस्तान की political parties ने भी इस मंदिर की खिलाफत की ऐसी पार्टी जो सत्ता में हैं यानि कि वो घटक दल जिनकी वजा से पाकिस्तान की जो सरकार है वो चल रही है वो अपना समर्दन अगर वापस ले ले तो वहां की सरकार गिर जाए ऐसी वालिटिकल पार्टी के सबसे बड़े नेता परवेज इलाही वो भाई सब कहते हैं कि नहीं ये मंदिर नहीं बनना चाहिए पाकिस्तान जो इसलाम के नाम पर वजूद में आया था और इसके दारलहो कोमद इसलामाबाद में नया मंदर बनाना ना सिर्फ इसलाम की रूह के खिलाब है बलके ये रियास्ते मदिना की भी तुहीन है पाकिस्तान के मीडिया हॉसे दिनो दिन घंटो घंटो के वल इसी बात पर डिबेट करते हैं कि यहाँ पर यह मंदिर क्यों बन रहा है मंदिर नहीं बनना चाहिए पाकिस्तान की बड़े बड़ी उनिवर्सिटी जो एचोडीज है वो भी इस पर बयान दे रहे हैं और कह रहे हैं नहीं मंदिर कैसे बन सकता है ये तो दीन के ही खिलाफ है इस मंदर को बनाने की इजाज़त नहीं देनी चाहिए इस मंदिर की खिलाफत का रीजन क्या है तो भाई इसका सबसे बड़ा रीजन है कि ये मंदिर है अरे भाई या पाकिस्तान के अंदर मंदिर ये तो कैसे हो सकता भाई बावा बावा ये तो बहुत गलत चीज़ हो जाएगी पाकिस्तान के अंदर 1260 याने की 1288 टोटल नमबर अफ मंदिर हैं और उनमें से जो फंक्शनिंग हैं वो केवल 31 याने की 31 हैं बाकि सभी को या तो तोड़ दिया गया है उनको टॉइ शॉप बना दिया गया है या फिर वहाँ पर रेस्टोरेंट्स बना दिये गये हैं या फिर उनमें पूजा अर्चना करने की कोई इजाज़त नहीं है अब इसलामाबाद के लोगों का अपना कहना ये है कि इसलामाबाद यानि की इसलामाबाद यहाँ पर ये इसलामिक नगरी बनाई गई है जो कि मक्का मदीना की तरह ही है तो वहाँ पर कोई मंदिर नहीं बन सकता तो वह ऐसे तो पाकिस्तान भी एक Islamic country है तो वहाँ पर भी कोई मंदिर नहीं बन सकता है ना अब बात करते हैं रामकुट इसलामाबाद के इतिहास की तो वह तर्क ये दिया जाता है कि रामकुट इसलामाबाद जो है वो एक Islamic नगरी है और 1960 भी इस नगरी को बनाया गया था और कराची से हटा कर इसको पाकिस्तान की राज़ानी बना दिया गया था अब क्या ये जगा exist भी करती थी 1960 से पहले या ये जगा थी ही नहीं तो वह रामकुट रामकुट का नाम चेंज करके नोंने कर दिया इसलामाबाद 1947 तक हर साल यहाँ पर मेले लगा करते थे राम भक्त यहाँ पर आया करते थे और राम भक्त यहाँ पर पूजा अर्चना किया करते थे हजारों साल पुराना एक राम मंदिर इसी जगा पर मौजूद है जिसमें से मूर्तिया पाकिस्टान की गवर्मेंट ने हटा ली है जिसको एक heritage site उन्होंने घोशत कर दिया है लेकिन वहाँ पर कोई पूजा अर्चना नहीं कर सकता ऐसे orders भी उन्होंने दे दिये हैं हिंदु के पास ये मंदिर है तो सही पर ये मंदिर मंदिर ही नहीं है क्योंकि यहाँ पर मूर्तिया भी नहीं है और यहाँ पर पूजा अर्चना करने की इजाज़त भी नहीं है हिंदु मानेता के हिसाब से इस मंदिर का जो महत्व है वो ये है कि भगवान राम जब अपने परिवार के साथ 14 वर्च के वनवास के लिए गए थे तो इस जगा पर यहां का जो कुंड है वहाँ पर उन्हें पानी किया था और इस जगा पर उन्हें विश्राम किया था उसके बाद इस मंदिर को बनाया गया हर साल राम भक्त यहां पर आया करते थे और पूजा अर्शना किया करते थे अगवान राम ने यहां पर पानी पिया था इसलिए इसे राम कुंड नाम दिया गया था मगर अब यह इसलामाबाद हो चुका है तो यहां से साफ है कि हिंदू सिख क्रिस्टिन्स या फिर अन्य माइनॉरिटीज की हालत पाकिस्तान के अंदर दैनिया है हिंदू के पार्थिव शरीरों को जलाने के लिए कोई शम्चान घाट तक नहीं है और ऐसे में अगर भारत CAA को लागू करता है तो भारत के लिबरान्डू को प्राबलम हो जाती है अर्फा खानम शेरवानी को खुद लगता है कि पाकिस्तान में हिंदू और माईनॉरिटीज की जो हालत है वो बेहद खसता है, बेहद दैनिया है पाकिस्तान का अलफ संख्यक समुदाए हिंदू अलफ संख्यक समुदाए जो पहले से ही हाश्ये पे पढ़ा हुआ है दर्शकों से एक बार फिर फोकस में आ गया है लेकिन फिर भी CA के खिलाफ आर्फा खानम शेरवानी सबसे आगे खड़ी हुई थी हाँ अगर अब आपको ये लग रहा है कि आर्फा खानम शेरवानी पाकिस्तान की माइनौरिटी पाकिस्तान के हिंदू के लिए आवाज उठा रही है तो भाई इन मैडम का वह वाकियाद कीजिए जब इन्होंने कहा था कि अभी अपने आपको थोड़ा सा उदारवादी बन कि जब तक हम वो आईडियल सोसाइटी बन पाएं जहां हमारी मजभी पहचानों हमारी मजभी जो बिलीफ्स हैं जो हमारे नारे हैं उनको लेकर एक तरह की का एकसिप्टेंस पैदा हो तब तक हम एक इंक्लूजिव प्रोटेस्ट करें वहीं रवीश कुमार भला भाई भी C.A.E. क Casey के खिलाफ दिनो दिनु प्रचार करते रहे C.A.E. के खिलाफ लोगों को भड़काते रहे मगर इसका फाइदा क्या मिलनी तो उन्हें दोजक ही है ऐसा मैं नहीं कहरा वो कहरा है जिसने दिली दंगों को भड़काए जिसका न पाकिसान में मैनॉरिटीज की हालत किस प्रकार से देनिये हैं, वो कुछ एक्जम्पल से समझने की कोशिश करते हैं, 39 जून 2020 पाकिस्तान के बांदिन में 102 हिंदूज को पकड़ा गया, फोर्सिबली कनवर्ड कराया गया इसलाम में और उसके बाद उन्हें छोड़ा गया, 23 जून 2020 एक लड़की को अबड़क्ट कराया गया, उस लड़की के करमले बहुत रिसेंट हैं, जो हमने आपको बताए हैं, ऐसा वहाँ पर रोज होता है, और वर्षों से होता आ रहा है, तो आप समझ सकते हैं, माइनौरिटी की हालत वहाँ पर कितनी दैनिये हैं, कुरोना की शुरुआत ही, कुरोना की शुरुआत में रिलीफ रहे थे, तो ये पूछा जा रहा था कि आपका धर्म क्या है, अगर आप माइनौरिटी से थे, तो आप से पूछा जाता था, क्या आप कनवर्ट होंगे, अगर आप नहीं बोलते थे तो आपको रिलीफ पैकेज़ेज नहीं मिलते थे, पाकिस्तानी प्लेज में हिंदूों लेकिन फिर भी वहाँ पर उनको पूजा जाता है दानिश का नेरियर से किस प्रकार का व्यवहार किया गया क्योंकि वो हिंदू थे ये शुविबत्तर ने बताया ही है मैंने का अब बोल और यहार मैंने बात खुल जेगी वैसी कि सर यहां से खाना क्यों ले रहा है मैं कि मैं तुमारा उठागे नहीं तो अपने घर पर उठागे बार पहंग दूँआ तेरे मुल्क वोगर शेशे आउट गर दे रहा है मगर इस सब के बावजूद भारत के लिबरांडू CA के खिलाफ खड़े हो जाते हैं और लिबरांडू उसके खिलाफ थे यह जो मंदिर बनवाने का मामला है इसलामाबाद के हाई कोर्ट में किया हाई कोर्ट में जाने के बाद उन्होंने कह दिया के बही मंदिर बनेगा लेकिन मंदिर बनने की बात को सुनेगा कौन हाई कोर्ट की बात को सुनेगा कौन इमरान खान साहब वो पूछ रहे हैं क्लेरिक से तो पूछ रहे हैं इसलामिक आइडिलोजी काउंसिल से कि भाई इस मंदिर को बनवाना चाहिए कि नहीं बनवाना चाहिए हाई कोट की बाद कौन सुनता है भाई और उपर से ब्लेस्वेमी का कानून तो वहाँ पर आप जरा सा भी उच नीच करो आपको या तो देश छोड़ कर जाना पड़ेगा या फिर आपको लटका दिया जाएगा कोई बहुत बड़ी बात नहीं है तो वहाँ के माइनॉर्टीज की इस देने आहलत को परिशानी हुई है इसी एक एक एक्जांपल को हमारे सामने रख दें कि उसका देश निकाला भारत से हो गया है उमीद करते हैं आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी आप इस वीडियो को जाद से जाबा शेयर करेंगे लोगों के सामने वहाँ के लोगों की प्ली को रखेंगे और उमीद करते हैं कि वीडियो के comment box में आप अपने सुझाव हमें जरूर देंगे आप हमें support कर सकते हैं patreon और join बटन के थूँ दोनों ही के links जो हैं वो पिंड comment और description में दिये गए हैं आप देख रहे हैं आज की ताला खबर जहिन जवारत